Friends, welcome to my kitchen. ये मैंने लिए हैं एक कप फ्रोज़न मटर, हरे मटर, ग्रीन पीस। ये फ्रोज़न है, इसको हम दरदरा पीसेंगे, पाउडर बनाएँगे इसका, पर दरदरा पाउडर तो इसको पीस लेते हैं। इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ऐसे तो ये देखिए मैंने मटर का पाउडर बना लिया है, ये दरदरा है, इसमें थोड़े थोड़े मटर के चंक्स हैं, तो इसे साइड पे रखते हैं। ये हमारा तैयार है पाउडर। इससे हम आज मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं, जिसे कहते हैं मटर का नमूना। तो पैन में हम डालेंगे दो टेबल स्पून तेल, इससे ज़्यादा नहीं। कढ़ी बना रहे हैं तो कढ़ी में तेल कम ही डाला करें, वरना ग्रेवी अच्छी नहीं बनती। इसमें डालें एक छोटा चम्मच जीरा, दो टेबल स्पून तेल, एक छोटा चम्मच जीरा, एक तेज़ पत्ता और एक लहसुन। One bay leaf, one garlic clove, one teaspoon cumin seeds, two tablespoon oil. इन सबको तेल में भून लेते हैं, लहसुन को, तेज़ पत्ता और जीरे को एक से दो मिनट तक। अब हम इसमें डालेंगे एक प्याज, छोटी प्याज ली है मैंने, और प्याज को भी हम सुर्ख सुनहरा कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे प्याज को। मीडियम फ्लेम रखें और अच्छे से प्याज को भून लें। तब तक हमारा जीरा, लहसुन और तेज़ पत्ता भी अच्छे से फ्लेवर छोड़ देगा, पक जाएगा। तो इसको अच्छे से भून लें मीडियम फ्लेम पे। वो टमाटर मैंने टमाटर मैंने चॉप करके रखा है। फिर हम इसमें टमाटर डालेंगे। जैसे ही प्याज पक जाएगा, ये देखें प्याज का कलर चेंज हो गया है। हमें यही लाइट गोल्डन कलर ही चाहिए। एक टमाटर डाल दें मीडियम साइज़ का और इसको अच्छे से भून लेते हैं। टमाटरों को दो से तीन मिनट पकाएं मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और जैसे ही टमाटर को जल्दी पकाने के लिए हम इसमें डाल देंगे नमक और मसाले, ताकि टमाटर जल्दी पक जाए। ये आलू है एक, जिसको मैंने 80 परसेंट बॉयल किया है, उबाला है। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च और धनिया powder. One teaspoon coriander powder, one by four teaspoon turmeric, half teaspoon red pepper. इसको भून लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे नमक हस्बे ज़ायका, या एक छोटा चम्मच नमक डाल दें और गरम मसाला डालेंगे हम। तो ये नमक डाल रही हूँ मैं हस्बे ज़ायका, सॉल्ट टेस्ट। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला वन बाय फोर टी स्पून, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। पका लेते हैं मसालों को दो मिनट तक, ताकि इनका कच्चापन चला जाए। तो मसालों को मैंने भून लिया। अब हम इसमें ये मटर का पाउडर डाल देंगे जो हमने कोर्सली ग्राइंड किया था। आप देख सकते हैं ये दरदरा है, बिल्कुल पाउडर नहीं है। तो मैं ग्राइंडर से मैं बाकी का मटर का मसाला निकाल लेती हूँ तो और उसे खाली कर देती हूँ। तो ये देखिए मैंने पूरे मटर इसमें से निकाल के पैन में डाल दिए हैं। अब हम मटरों को भून लेंगे तीन से चार मिनट तक प्याज और टमाटर के साथ। इससे मटर में जितना कच्चापन हो जा होगा वो चला जाएगा। तो तीन से चार मिनट तक मटर को भून लें। तो पहले मटर को पका लेते हैं, फिर आलू डाल देंगे जो हमने 80 परसेंट बॉयल करके रखे हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक आलू जो हमने 80 परसेंट बॉयल करके रखा है। आलू को आलू को हल्के हाथों से मिक्स करें और इसे ढक के हम सिर्फ़ दो मिनट तक पकाएँगे पहले, ताकि आलू, मटर, प्याज इन सब का फ्लेवर आपस में मिल जाए। तो दो मिनट ढक के पकाएँ लो गैस पे। तो दो मिनट हो गए हैं, अब हम इसमें पानी डालेंगे। मैंने इसी ग्राइंडर में एक कप पानी डाला ताकि जो भी मटर का मसाला लगा हुआ है वो निकल आए। तो ये एक कप पानी है, वन कप वाटर। अब हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। नमक अगर कम लगे तो आप डाल दें इसी वक्त पे। सीजनिंग चेक कर लें, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। अब हम इसे ढक देंगे और ढक के छः मिनट हम मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे या इतनी देर पकाएँ कि आलू पूरा गल जाए। मटर तो पके हुए हैं, वैसे भी फ्रोज़न मटर गले हुए होते हैं। तो ये हमारी कढ़ी तैयार है। चावल तो मैंने पहले से रेडी कर लिए थे और आलू देखें, ये मैश हो रहा है। मैं आपको दिखा देती हूँ, आलू बिल्कुल अच्छे से गल गया है। ये देखें, मैश हो रहा है। अब हम इसे सर्व करते हैं कढ़ी को चावलों के साथ। आप चाहें तो इसे रोटी के या पराठे के साथ भी खा सकते हैं। तो ये मैंने कढ़ाई ली है, इस पर मैं सर्व करती हूँ, जैसे रेस्टोरेंट में सर्व होता है। तो चावलों के साथ अमेजिंग रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें और फिर बताएँ कि आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, comment and subscribe. Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएँ। अपना ख्याल रखें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए thank you. Please like, share, comment, subscribe. Thank you for watching. और बताएँ कि मैं अगली आपके लिए।